चलिए दोस्तों शिरू करते हैं खूनी हवेली का रहस का दूसरा और अंतिम भाग सुखिया के जाती गिरियराज अपने कमरे में जाकर पलंपल लेड गया वै पागल बुडिया क्या वै वास्तम में पागल है या फिर कोई और चक्कर है आधी रात के बाद एक जबर्दस ची तो तुम काति अब नहीं बचोगे पंजे वाले वैक्ति ने एक आएक अपने सिर को टक कर देकर गिरियराज के चेहरे पर चड़ दी ठाक और खुद को उसके पंजे से मुक्त कराकर एक और को भागा गिरियराज रिवॉल्वर ने कारकर उसके पीचे-पीचे भागा रुक अब उसने आस-पास का पूरे अलाका छान मारा किन्तु कातिल उसे कहीं दिखाई नहीं दिया उसे जमीन खा गई या आसमान निकल गया खैर सुक्या की खबर लेता हूं इतने में हवेली के पेरे पर तैना सिपाई दोड़े चलिया है क्या हुगा वह फायर किसने किया मैंन किन्तु कातिल बचकर निकल भागा ओ अब तुम जाओ तुमारी जरौत ही तो बोला लूँगा फिर गिर्याज सुक्या के कमरे में पहुचा क्या पकड़ा किया मालिक नहीं लेकिन उसने तुम पर हमला क्यों किया मैं क्या जानू छोटे मालिक वह तो मुझे मारी ढलता किन था शायद वह पहले सी कमरे में छिपा हुआ था ओ हुआ मगर अब तुम साब्धान रहना ठीक है जोटे मालिक फिर गिर्याज अपने कमरे में आ गया कई इन सब घटनाओं में सुक्या का तो हाथ नहीं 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 वह ऐसा नहीं कर सकता मुझे उस पर शक नहीं करना चाह मैं आपको बताने आया था कि अभी पोस्टमार्टम नहीं हो पाया शायद दो दिन दो तीन दिन लग जाएं कोई बात नहीं इंस्पेक्टर तब तक मैं यहीं रोंगा जैसी तुम्हारी मर्जी मगर कल मैं तुम से कुछ बूचना चाहता था गिरी तुमने समय नहीं दिया क्या आज बताओगे कि ट्रेन में डिट्रेक्ट विशाल से तुमारी क्या बात चीत में माफ करना इंस्पेक्टर साब विशाल साब ने कुछ बी बताने से इंकार किया था आपसे मिलने पर ही वे आपको सारी बाते बता देंगे मगर रोने तो कल शाम को शाम ही आ जाना था इससे इसमें मैं क्या कह सकता हूँ अच्छा तो तुम मुझे इजादत दो अच्छा तो आप मुझे इजादत दो इंस्पेक्टर रमण ने जैसी दरवाजा खोला तो तुम चाहे लाया था आप जा रहे हैं यह सुखिया कहीं दरवाजे पकड़ा मानी बात है तो नहीं तुन रहा था अब चाहे पीकर ही जाना चाहे रखकर सुखिया वहां से चला गया है कि सुखिया कब से काम कर रहा है हवेली में करीब 25 बरसों से कहीं तुम उस पर तो कहीं तुम उसी पर तो हत्या रहोने का शक नहीं कर रहे हमारा कामी हर एक पर शक करना है मिस्टर गरिराज ज़र पढ़ने बता हम पुलिस वाले अपने बाप को भी शक की निगाओं से देखते हैं अरे हां इंस्पेक्टर साब उस पागल बुडिया की विशे में जानने की बड़ी सुकता है मेरी वह कौन है ये तो कोई नहीं जानता लेकिन पिछले च्छे महीनों ने उसे गाओं के च्छे महीनों से उसे गाओं के पराने खंडर में रहते देख रहा हूं सुना है उसका एक जवान लड़का था जो कुछ महा पहले घड़ छोड़कर कहीं चला गया था उसी के गम में पागल उसे ढूनती बटकती हुई बुडिया यहां आकर रहने लगी पर वो यहां यहीं क्यों आई क्या उसे पता था कि उसका लड़का भाग कर इसी गाओं में आए यह मात्र सयोंग हो सकता है अच्छा अब काफी समय हो गया मुझे चलना चाहिए ओके सुकिया साब को बाहर तक छोड़ा बहुत अच्छा चोटे मालिक फिर गिरिराज भी तयार होकर बाहर निकल आया आप कहीं जा रहा है चोटे मालिक हां सुकिया खाले वेली काटने को दोड़ती है गाओं का एक चक्कर लगा लूँगा तो समय आसानी से कट जाएगा तुम भी साब कुछ पूछ कर देखता हूं मगर अभी उसने खंडर में कदम ही रखा था कि हाहा भाग जा वरना तू भी नहीं बचेगा हाहा तुम मैं जानता हूं कि तुम पागल नहीं हूं बताओ तुमने ये सौंक्यों रख रखा है हाहा अपनी जान की सलामती चाहता है तो शहर चोड़कर भाग जा वरना नहीं बचेगा हाहा जब तक अपने भाईयों तथा पिता जी कहतारों को फासी पर जूलता हूआ ना देख लूँ मैं ये हविली चोड़कर कहीं नहीं जाओंगा हाहा पागल मर जाएगा लेकिन और ये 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 चुड़ा हा मालिक आपको खंडर की और जाते देख मैं डर गया कि कहीं कातिल आपको भी कोई नुकसान ना पहुचा दे इसलिए ये चुड़ा लेकर भी मैं ये चुड़ा लेकर मैं भी आपके पीचे पीचे यहां तक पहुँच गया अगर कातिल मुझे य अभी फिर इंस्पक्टर से मिलना होगा। उसने सुखिया को अवेली भेज दिया और खुद पुली स्टेशन जाब पहुचा। अरे आप कुछ देर पहले थो हम मिले थे। एक जरूरी काम याद आ गया था इसलिए चला आया। कैसा काम मिस्टर गिराच। मुझे आज से 25 साल पहले की उस घटना का भ्यारा चाहिए जिसमें पिताजी के खिलाब को एक रिपोर्ट इत्यादी दर्ज की गई हो। मैं समझा नहीं। उस जगड़े के बाद से सुखिया ने उस औरत को इस गाउं में नहीं देखा। पुरानी रिपोर्ट देखकर मैं जानना चाहता हूं कहीं उस औरत ने पिताजी के खिलाब कोई रिपोर्ट आदी तो नहीं लिखवाई थी और अगर लिखवाई थी तो क्यों क्या उसे नहाय मिला था इससे क्या होगा ये मैं समय आने पर बताऊंगा पहले आप भी करनी होगी मैं करूंगा इंस्पेक्टर साथ अगर हम सफल हो जाते हैं तो हत्यारे के बहुत ही करीब होंगे हम आओ रिकॉर्ड डूम में चलें फिर वे सरगर्मी से उस फाइल को खोजने में लग गए पूरे दो घंटों के कटोर परिश्रम के बाद यह मिल गई यही यह ओ लाओ मुझे दिखाओ मैं कानून से प्रातना करती हूं कि मुझे और मेरे बच्चे बलजीत को न्याए दिलवा का ठाकुर को टंडित किया जाए रुकमणी फाइल पढ़ने के बाद उस समय रुकमणी नाम के औरत को शायद न्याए नहीं मिल पाया था साफ लिखा है र इसमें इसमें थाना देख्ष महेश का नाम लिखा है जिसकी गत वर्ष एक एकसीजर में मिटती हो चुकी है लेकिन आपने कहा था अगर फाइल मिल गई तो क्या हत्यारे को तो पहचान चुकी है ओख शायद आपका नाम जान चुका हूं मैं पर आपको अभी इंतिजार करना पड़ेगा लेकिन अगर कातिल ने आपको कोई नुक्सान कोचा दिया तो क्या होगा आपको मुझे कातिल का नाम बता देना चाहिए उसी रात आज राज मुझे सतरक रहना होगा गिरिराज का अनुमान बिल्कुल ठीक था एक भयाना का आदमी सोई वो गिरिराज के पास पहुंचकर पहुंचा और जपटकर उसका गला दबाने लगा मगर गिरिराज के जिसमें कोई हरकत नहीं भयाना वक्ति बुरी तरह चौंक पड़ा लेकिन हकीकत ये थी ठीक उसी पल तुमारा खेल खतम होगया प्यारे तुमारा ये तमचा मेरा कुछ नहीं बिगार सकता गिरिराज अगले पल उसके हाथ में पकड़ा पुतला गिरिराज पर उच्छाल दिया इसी के साथ उस भयानक व्यक्ति ने वहां से भागना चाहा मगर इतनी आसानी तो तुम नहीं बाग सकते बल जीत फिर गिरिराज पर तूट पड़ा तूम खड़ा गिरिराज ने सर की टक्कर का वार किया लेकिन जल्दी वह भयानक शकल सूरत वाला इंसान समल गया और मौ कोई अफसर नहीं दिया शीगरीवा बेदम हो गया सुना अत्यारे मैं गिरिराज नहीं हो बलकि प्राइवेट डिटेक्टिव विशाल हूं यह देखो तो मैं रंगे हांतों पकड़ने के लिए मुझे यह बेश धारन करना पड़ा अन्य था तुम गिरिज का गिरिराज का भी खून करना में सफाल हो जाते तब ही बाहर कदमों की आठ सुनाई दी और साथ ही सुक्या की आवाज भी छोटे मालिक दर्वाजा खोल लिए चोटे मालिक विशाल ने आगे बढ़का दर्वाजा खोल दिया ओ यह जब क्या है कौन हो तुम और चोटे मालिक का है तुमा रमान हवेली के बीतर पहुचा तो मारे हैरत के उचल पड़ा तुम यह इस इंस्पेक्टर कातिल को पकड़ने का यही तरीका था मनिमन विशाल की प्रिशन्सा करने के बाद इस प्रक्टर रमान कातिल से मखातिब हुगा हाँ तो बताओ तुम कौन हो और ठाकर परवर से तुमारी क्या दुश्मनी थी सुनो तो मैं शाहिए सुनकर हैरानी हो कि बलजीट ठाकर की पहली पत्नी रुकमणी का पुत्र है क्या वही रुकमणी जिसे शायद आज से 25 साल पहले ठाकर ने ठुकरा दिया था हाँ और जानते हो रुकमणी कौन है जी हाँ वही पागल अब तक बलजी समझ चुका था कि कुछ भी छिपाना बेकार है अताहा उसने कहना शुरू किया मेरे जनम लेने से पहले ठाकर साब मां को बहुत चाहते थे पर दुर्भाग से जब मैं पैदा हुआ मेरे कुरू सूरत को देखकर ठाकर साब को मुझसे नफरत हो गई मैं इस पैसे कुड़े के ठेर पर फेक आएंगे नहीं मैं इसे अपने से अलग नहीं होने दूगी अगर तुमारी यही अच्छा है तो कान खोल कर सुन लो ठकर आए इस घर में या तो यह बच्चा रहेगा यहां ठाकर साब अगर आपकी यही अच्छा है ठाकर साब तो एक बात आपी सुन लीजिए मैं इस बच्चे के लिए कानून का दर्वाजा कट खटाऊंगी कानून के हैं हमारी तेजोरी में है बेवकूफ हम जब चाहें तुमारे लिए कानून की दर्वाजे बंद करा सकते हैं और अब हम तुमारी सूरत भी नहीं देखना चाते चली जाए इस उने तक मैंने कभी मा के होटो पर मुस्क्राट नहीं देखी और फिर एक दिन मैंने अपनी किसम देकर मा के दिल का दुख जानी दिया उस दिन से मेरे दिल में ठाकुर खांदान से भैयानक परतिशोत की जौला से लग उठी मैं घर से भग कर यहां आ गया मा नहीं चाहती कि मैं ऐसा करूँ अता हो पगलाई सी मेरे पीचे यहां तक आ गई तब मैंने उन्हें समझा तो लिया मगर मा का दिमागी संद्रून बिगड़ गया और वे पागल जी बनी सबकों पर घूमने लगी रात को रास्तों में पढ़ी अपनी मा को मैं खंडर में उठा लाता था माने मुझे इस हवेली के भीतर बने गुप्त रास्तों के बारे में बताया था मैं हत्या कर गए इनी रास्तों से खंडर की और भाग निकलता था पुलिस को गुमरा करने के लिए मैंने इन पंजों का इस्तमाल किया तुमारी मा अप खंडर में ही होगी हाँ खंडर पहुं साब की हत्या कर दी और अब मैं ठक चुकी हूं अन्तिम बार हमेशा हमेशे के लिए मर रही हूं तेरी अभागी माँ फिर जब विशाल ने परताब कड़ में रह रहे गिर्राज के पासपॉर्ट कर उसे बलजीत के वारे में विसार से बताया तो बर्बस ही उसकी आँखे भर कौन ओ तुम गिर्राज मैं पागल हो गया था मुझे अफसूस है बलजीत कि पिताजी के कारण बड़ी मा को और तुम्हें इतने दुख जहिलने पड़े लेकिन वह सिर्फ तुमारी नहीं बल्कि मेरी भी मा थी मैं ही उनका पूरे सम्मान के साथ किरिया करम करूंगा मेरे भाई काश यह घानी फिर कभी ना तौराई जाएं दूसरे दिन एक साथ चार चिताएं सजाई गई अपने भाईयों की चिता के साथ बलजीत की मा की चिता को आग देती हुए गिरार एक एक इससा खुटा माफ कर देना मा काश तुम्हारे जीवित रहते मैं तुम्हें त्यार होने का शक कैसे हुआ विशाल ने बताया जब तुमने मुझे इस पगली बुडिया के बारे में बताया था बताया जो अपने बेटे की तलाश करते हुए यहीं आकर बस गई तो एका एकी बुडिया मुझे रहस में लगने लगी फिर तुम्हारी फाइल में उसका जवानी का फोटो देखकर मैं चौंक पड़ा और उसका हवेली के इरिदिकर घूमना ठाक और दोरह उसे ठुकराया जाना फिर दूसरी शादी कर लेना इत्यादी बातों ने मेरे शक की पुष्टी कर दी और बलजी धत्यार के रूप मेरे सामने आ खड़ा हुआ समाप्त तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाप करते हैं और मिलते हैं थिर्लर होर सस्पेंज सीरीज के अगली कॉमेक्स कबरिस्तान के भूत में तब तक के लिए धन्नवाद